क्योंकि मेरे को 53 में खेलना था, क्योंकि मेरा एज के साथ लगा लो हाइट भी मेरी ज़्यादा है, मसल मास ज़्यादा है, तो 50 मेरे लिए बहुत इम्पॉसिबल चीज़ थी। बृजभूषण तो था ही हमारे खिलाफ में, पूरा बीजेपी एक साइड में बैठ गया कि अगर बृजभूषण चाहेगा तो ही ट्रायल्स होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। डोमेस्टिक रूल कोई भी नहीं है ऐसा कि आप दो वेट में नहीं खेल सकते। और मैंने बोल दिया था सबको कि मेरा मेन कैटेगरी 53 है।
भारतीय महिला पहलवान और कांग्रेस नेता विनेश फोगाट ने आखिरकार 50 किलोग्राम वेट में पेरिस ओलंपिक्स में क्यों खेलने गईं, उस पर चुप्पी तोड़ दी है। आपको याद होगा कि विनेश फोगाट अक्सर तिरपन किलोग्राम वजन में कुश्ती किया करती थी, लेकिन उन्होंने पेरिस ओलंपिक्स 2024 में 50 किलोग्राम कुश्ती में भाग लिया था, जिसके चलते उनको ओलंपिक्स के फाइनल में 100 ग्राम वजन ज्यादा होने के चलते डिस्क्वालीफाई भी किया गया था। लेकिन विनेश फोगाट ने असल में क्यों 50 किलोग्राम में कुश्ती खेली, उस पर उन्होंने अब चुप्पी तोड़ दी है। सुनिए विनेश फोगाट ने क्या कहा।
देखिए, जब से हमने प्रोटेस्ट स्टार्ट किया है तब से बृजभूषण तो था ही हमारे खिलाफ में, पूरा बीजेपी एक साइड में बैठ गया। उन्होंने एक, एक, एक सीट ले ली कि इनको हमें कैसे, इनकी जो सच्चाई की जो लड़ाई है, जो सच की जो न्याय की जो लड़ाई लड़ रहे हैं, कैसे अपने सांसद को प्रोटेक्ट करना है। तो कि उन्होंने एक, एक नैरेटिव बनाने की कोशिश की कि ये तो चले हुए कारतूस हैं, मतलब ये तो ख़त्म हो चुके खिलाड़ी हैं, इनका आगे फ्यूचर कुछ भी नहीं है और ये दूसरे बच्चों का हक खाने के लिए ये सड़क के ऊपर आए हैं, ये सीधा जाना चाहते हैं ओलंपिक्स में, सब कुछ ये जो भी नैरेटिव चलाने की कोशिश की गई थी। तो उनका फोकस ये हो गया कि अब इनको कहीं पे भी जीतने नहीं देना है। और परमात्मा के आशीर्वाद से लगा लो, चाहे हमारी मेहनत से लगा लो, लोगों का आशीर्वाद भी बहुत था। जब ट्रायल्स हुए उससे पहले उन्होंने नैरेटिव सेट किया कि नेशनल नहीं खेलना चाहते हैं। मैं जस्ट एशियल इंजरी से आई थी, 5 महीने हुए थे, मैं नेशनल खेली, मैं गोल्ड जीत ले आई। एक नैरेटिव वहाँ पे उनका टूट गया। फिर उन्होंने बोला कि ट्रायल्स नहीं देना चाहते, डायरेक्ट जाना चाहते हैं। ट्रायल्स में जब मैं गई तो क्योंकि जो रूल था ना, जो बृजभूषण ने रूल बनाया हुआ था कि जो भी ओलंपिक कोटा लेके आएगा उन सब के ट्रायल कंपलसरी हैं, उनके ट्रायल्स वो लेंगे। लेकिन एक क्लोज और उसने जोड़ा हुआ था उसमें कि अगर बृजभूषण चाहेगा तो ही ट्रायल्स होंगे, अदरवाइज नहीं होंगे। तो जैसे ही हम ट्रायल्स में गए तो क्योंकि 53 का हमारा कोटा आ चुका था, इंडिया ने वो कोटा विन कर लिया था, तो बोले कि हमें 53 के लिए टॉप 4 की ट्रायल चाहिए। लेकिन उसका ट्रायल बाद में ओलंपिक्स के लिए जो कोटा लेके आया है, कोटा विनर के साथ में होगा कि नहीं होगा वो कोई श्योर नहीं था। मैंने 50 में ट्राई किया क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि मेरी किस्मत किसी दूसरे के हाथ में जाए। मेरी किस्मत हो तो मेरे हाथ में हो, मेरी मेहनत मेरे हाथ में होनी चाहिए, मैं दूसरे पे डिपेंड होकर मैं ओलंपिक नहीं जाना चाहती थी। तो मैं 50 में भी खेली, लेकिन जैसे मुझे पता लगा कि हाँ टॉप 4 का ट्रायल्स है और टॉप 4 में आने के बाद में अगर कल को ट्रायल्स हुए तो मैं 53 में खेल सकती हूँ, मैंने 53 में भी ट्रायल दिया। और ये ऐसा कोई रूल नहीं है, डोमेस्टिक रूल कोई भी नहीं है ऐसा कि आप दो वेट में नहीं खेल सकते। सपोज मैं पहले की आपको बताती हूँ, पहले कैसे होते थे ना ट्रायल्स, जब भी इस ट्रायल से पहले जो ओलंपिक्स के ट्रायल थे, नॉन ओलंपिक वेट के ट्रायल नेक्स्ट डे होते थे। जो ओलंपिक वेट कैटेगरी है हमारी छः हैं, वैसे जो नॉर्मल वेट कैटेगरी है टेन है। तो वो छः वेट कैटेगरी के पहले दिन ट्रायल थे, उसके बाद में one week after, ten days after या next day non Olympic weight के ट्रायल होते थे हमारे। तो वो जो लड़की जो लड़कियां पहले दिन हार गई वो दूसरे दिन नॉन ओलंपिक वेट में खेलते थे। तो ये ऑब्वियस सी बात थी। उन्होंने सेम डे रख दिया तो मैं सेम डे उसमें खेली। मेरी मजबूरी थी खेलना, कोई ऐसा नहीं, क्योंकि मेरे को 53 में खेलना था, क्योंकि मेरा एज के साथ लगा लो हाइट भी मेरी ज़्यादा है, मसल मास ज़्यादा है, तो 50 मेरे लिए बहुत इम्पॉसिबल चीज़ थी। किसी ने सोचा भी नहीं था कि मैं 53 में खेलूंगी, 50 में खेलूंगी। सब सोच रहे थे 53 नहीं तो मैं 57 में जाऊंगी, लेकिन क्योंकि 57 में मेरा कोई पास रहा नहीं कभी भी पूरे लाइफ में। 50 में मैं चार से पाँच साल पहले 2018 से पहले मैं 50 में खेली हुई हूँ, तो मैं अपोनेंट्स को जानती थी। और ओलंपिक जैसे स्टेज के ऊपर आप अननोन पर्सन से खेलोगे तो वो एक बहुत बड़ा डिफिकल्ट चैलेंज हो जाता है आपके लिए। तो मेरे को 50 और 53 में इसलिए मैंने दोनों चीज़ चूज की। और फिर जो चीज़ का मुझे डर था वही हुआ। अगर मैं सब वो बोले कि हम 53 में ट्रायल लेंगे, मैं बोली आप लिखित में दो कोई चीज़, क्योंकि रिटर्न, क्योंकि हमने सड़क पे बैठ के देख लिया, जो चीज़ रिटर्न में हमने नहीं ली हमारे साथ कुछ नहीं हुआ, उसके इंसाफ मिला ही नहीं। तो मैं बोली आप रिटर्न में दो, चाहे खेल मंत्री जी से दिलवाओ, चाहे हमारे सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट से दिलवाओ, रिटर्न में कोई चीज़ मिल जाएगी तो हम आश्वस्त हैं। उन्होंने सिर्फ मौखिक बोला। और जो मेरे को डर था कि 53 में ये चाहते हैं कि विनेश ना जाए ओलंपिक्स तक, वो षड्यंत्र वो कर रहे थे, लेकिन जो परमात्मा चाहता है एक दिन वही होता है। मैं 50 में खेली, सिलेक्ट हो गई, 53 में मेरा पोजीशन था। अगर वो कल को 53 का ट्रायल लेते तो मैं उसमें भी ट्रायल देती। और मैंने बोल दिया था सबको कि मेरा मेन कैटेगरी 53 है, आप ट्रायल लो। आखिर तक ओलंपिक के एक महीने तक ये क्लियर नहीं था कि ट्रायल्स होंगे कि नहीं होंगे।
फिलहाल विनेश फोगाट ने कुश्ती से संन्यास का ऐलान कर दिया है और वो हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की ओर से जुलाना विधानसभा सीट से मैदान पर हैं और इस बार कांग्रेस और भाजपा के बीच चुनावी जंग काफी दिलचस्प हो चुकी है। आपको क्या लगता है कौन बाजी मारेगा, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहें वनइंडिया हिंदी।